हेलो दोस्तों, बी आर साउंड में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज हम रिव्यू करने वाले हैं एन लैब्स कंपनी के amplfier X5.5D। ये अपने भाई ने कमेंट किया हुआ है, भाई का नाम है एलोन पेन। तो इसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए रिक्वेस्ट किया था। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इस एम्पली के साथ कौन से स्पीकर बजाना चाहिए और कौन से स्पीकर के लिए अच्छा रिस्पॉन्स दे सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में क्या है, हम आप लोगों को अपने हिसाब से बताने कोशिश करूंगा। दोस्तों, अभी हम amplfier के फ्रंट पैनल के ऊपर चलते हैं। सबसे पहले एन लैब्स कंपनी ने अपना ब्रांड का बैजिंग करके रखा हुआ है और दूसरी तरफ amplfier के मॉडल नंबर दे रखा है। मॉडल नंबर है x5.5D। दोस्तों, ये amplfier 2 चैनल का amplfier है, इसलिए पर चैनल एक एक वॉल्यूम का नॉब आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये वॉल्यूम जो है थ्रेड टाइप का है और थोड़ा अंदर की तरफ दबा हुआ है। तो पर चैनल के हिसाब से उन्होंने भी इंडिकेशन चार चार लाइट दे रखा है। सबसे पहले ऊपर वाला है क्लिप, दूसरा है सिग्नल, तीसरा है प्रोडक्शन और चौथा है पावर। अभी आप लोग सामने देख रहे होंगे जो डिस्प्ले जो है छोटा सा डिस्प्ले दे रखा है, तो उसके नीचे एक वॉल्यूम टाइप का नॉब दे रखा है, वो पुश भी कर सकता है और लेफ्ट एंड राइट भी कर सकता है। और उसके बगल में एक यूएसबी टाइप का ऑप्शन दे रखा है, वो पीसी या लैपटॉप दोस्तों कनेक्शन के लिए है। तो दोस्तों क्या है, बाकी सब तो उसमें एक्स फाइव और एक्स सेवन की तरह ही है, लेकिन क्या है इस amplfier में यही चीज़ अलग दिया हुआ है। डीएसपी ऑन बोर्ड है, जिसकी ये डिस्प्ले है तो वही अलग दे रखा है। दोस्तों इसके अंदर कंपनी ने कुछ चीज़ें इनबिल्ट किया हुआ है, जैसे कि अपना एक्टिव क्रॉसओवर की तरह इसमें डिजिटली क्या है इनपुट गेन कंट्रोल और आउटपुट गेन कंट्रोल करने के लिए ही, अ, उसमें इनबिल्ट किया हुआ है। और दूसरा इसमें 32 इक्वलाइजर प्रीसेट दे रखा है, 32 बैंड है, पर बैंड आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एडजस्ट किए हुए चीज़ को EQ को आप इससे सेलेक्टर करके अप एंड डाउन करके पुश बटन दबा के उस आपने सेटिंग किए हुए EQ के ऊपर आप एंट्री हो सकते हैं या एक्टिव कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इनिशियल अपने हिसाब से EQ को एडजस्ट करने के लिए पीसी या लैपटॉप का जरूरत पड़ेंगे और इनपुट और आउटपुट गेन लेवल जो है वो भी पीसी या लैपटॉप का जरूरत पड़ेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसमें क्या है, उतना ज़्यादा सबसे उतना हटके तो नहीं है, बस हटके है तो बस यही डिस्प्ले के ऊपर ही हटके हैं। और इसमें क्या है एक्स फाइव से थोड़ा चेंजिंग है, चेंजिंग मतलब वही है एक्स फाइव में क्या है ये डिजिटल का ऑप्शन नहीं है, इसमें डिजिटल का डिस्प्ले का ऑप्शन दे रखा है। और इसमें क्या है एक्स फाइव से थोड़ा पावर अप किया हुआ है। जैसे एक्स फाइव का फ्रंट लुक है दोस्तों, ये भी सेम यही है, सामने की तरफ दो फैन है और पीछे की तरफ दो फैन है। तो अभी हम चलते हैं बैक पैनल की तरफ। दोस्तों ये है amplfier का बैक पैनल, सेंसिटिविटी का तीन ऑप्शन दे रखा है, आप लोगों को सेलेक्ट करना है कि इसमें कौन से ऑप्शन में लगा के आप लोगों को बजाना है। सेम वही मोड के ऊपर ब्रिज पैरेलल स्टेरियो दोस्तों। और इसके बाद क्या है हाई पास और लो पास और लिमिटर और ग्राउंडिंग का स्विच दोस्तों इसमें दे रखा है। जैसे आप लोगों ने देखा है एक्स सेवन या एक्स फाइव आप देखा है तो दोस्तों सेम सेम वही है, बर्नर टर्मिनल वही है, ए चैनल के लिए दो है, बी चैनल के लिए दो है और बीच में दो दे रखा है अपना स्पीकॉन के लिए ऑप्शन। उसके बाद जो बीस एम्पियर का जो फ्यूज है दोस्तों, सेम वही एम्पली की तरह ही है। जितना भी एन लैब्स कंपनी ने एक्स सीरीज में जितना भी amplfier निकाले हैं वो भी एच क्लास में दोस्तों same to same back panel वही है, कोई चेंजिंग नहीं है। चेंजिंग है तो उसका वार्ड में कुछ चेंजिंग होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अभी ये तो हो गया है बैक पैनल की तरफ। अभी हम चलते हैं उसके स्पेसिफिकेशन के ऊपर। दोस्तों ये amplfier 5000 वाट का amplfier है, क्लास है एच प्लस, ये जीरो क्लिप टेक्नोलॉजी है और ये सर्किट जो है एस एम टी बेस है दोस्तों, और कंपनी इसका पाँच साल का वारंटी भी देता है। और दोस्तों इसका फ़ैन यूज़ किया हुआ है, उसने B I S certified fan use किया हुआ है, ये डी एस पी ऑन बोर्ड है। दोस्तों इसका पीक पर मैं पहले आप लोगों को बता दूं, इसका पीक पावर है एट ऑन्स में 1850 वाट है दोस्तों, और फोर ऑन्स में पीक पावर इसका 3350 वाट है। और नॉर्मल आउटपुट में दोस्तों इसका क्या है, एट ऑन्स में 1500 वाट है और फोर ओम से 2250 वाट है। तो दोस्तों इसके ऊपर क्या है, नॉर्मल भी नहीं है, आउट भी नहीं है, इसका टू ओम्स में कुछ लिखा नहीं है। मेरे हिसाब से टू ओम स्टेबल नहीं होगा, या और या तो कंपनी रिकमेंड नहीं करता होगा इसको टॉप बजाने के लिए, इसलिए शायद हो सकता है कि टू ओम्स के ऊपर उन्होंने कुछ लिखा नहीं है। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं एट ओम्स में ब्रिज पॉट आउटपुट कितना देता है, ये 5500 वाट दोस्तों देता है एट ओम्स ब्रिज ब्रिज आउटपुट में, और फोर ओम्स में ब्रिज आउटपुट देता है 4000 वाट। तो दोस्तों हम उतना ना घुमाते हुए सीधा अपना जितो जो जो चीज़ अपने को देखना चाहिए हम उसी चीज़ पे हम चलेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम चलेंगे इसकी डैम्पिंग के ऊपर। दोस्तों डैम्पिंग इसका 2000 है, 2000 डीबी है, और इसका नॉइज रेशियो है 106 डीबी है दोस्तों। ठीक है, तो इसका इनपुट इम्पीडेंस है इसका टेन के से ले लेके ट्वेंटी के तक है ये। उसका सेंसिटिविटी दोस्तों आप, आप लोगों को मैं बता चुका हूँ। और इसका क्या है वर्किंग वोल्टेज 190 से लेके 263 के अंदर दोस्तों वोल्टेज लेने से आराम से बढ़िया सा बजेगा ये। और दोस्तों ये कितना हर्ट्ज पे काम करता है दोस्तों, ये दो हर्ट्ज पे काम करता है, पचास में भी करता है, सिक्सटी हर्ट्ज में भी काम करता है। और इसका नेट वेट है 39 किलो। दोस्तों अभी हम आ जाते हैं इस एम्पली को कौन सी स्पीकर आपको बजाना चाहिए, टॉप के लिए सही है या बेस के लिए सही है, अभी हम उसके ऊपर आ जाते हैं। दोस्तों इस amplfier में मेरे हिसाब से कहा जाए तो इस amplfier में क्या है दोस्तों, टॉप ले नहीं बजाना चाहिए। कारण कहा जाए तो दोस्तों क्या है, ये amplfier फोर ऑन में आपको देता है बाईस सौ पचास वाट, और पीक पावर की तरफ जाएंगे तो दोस्तों क्या ये तैंतीस सौ पचास वाट पे हो जाता है। तो आप उसमें सात सौ वाट भी लग-, लगाएंगे या आठ सौ वाट भी देंगे तो दोस्तों क्या है उसमें जलने का खतरा रहेगा, क्योंकि उसके अंदर क्या है हेडरूम बहुत हो जाता है। तो उसमें टू ओम्स होता होने से क्या है दोस्तों, सात सौ सात सौ वाट या आठ सौ आठ सौ वाट देके क्या है टू ओम्स में बजाने से कम से कम एडजस्ट भी हो जाना था, लेकिन क्या है इसमें टू ओम्स का ऑप्शन ना होने के चलते इसमें मेरे हिसाब से नहीं बजाना चाहिए टॉप इस एम्पली में। यदि आप चाहे तो इसके ऊपर क्या है तेरह सौ वाट का एक पंद्रह इंची स्पीकर भी यूज़ कर सकते हैं चाहे तो। लेकिन क्या है दोस्तों, आप वो यूज़ करेंगे तो क्या है अच्छा खासा आवाज़ आ जाएँगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसमें आप विदाउट एच एफ़ चलाएँगे तो शायद चल भी जाए, कंफर्म नहीं है, क्योंकि उसके ऊपर मैंने देखा नहीं हूँ, सुना नहीं हूँ और किसी से पूछा और इसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स भी नहीं मिला है। लेकिन आप उसको 120 वाट एच एफ़ या 100 वाट दोस्तों लगा के बजाएंगे, विदाउट क्रॉस ओवर बजाएंगे दोस्तों, उसके लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये डंपिंग जो है अच्छा खासा डंपिंग है। आप लोगों को पता है अच्छा खासा डंपिंग में स्पीकर तो उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन क्या है डंपिंग अच्छा खासा होने से एच एफ के ऊपर काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। हाँ, इसके ऊपर आप यदि ए टी आई प्रो का जी फिफ्टीन का नेटवर्क किट है सेवन फिफ्टी मॉडल का, तो वो यूज़ करेंगे तो शायद चल भी जाए, लेकिन उसके ऊपर दोस्तों कोई गारंटी नहीं है। इस amplfier के साथ यदि क्रॉस ओवर के साथ आप बजाओगे तब तो क्या है आपका एच एफ टिक भी जाएगा और सही भी आवाज़ करेगा। लेकिन दोस्तों आप इतना पैसा इतना इन्वेस्ट करने के बाद तेरह सौ तेरह सौ वाट का पंद्रह इंची स्पीकर लेने के बाद दोस्तों क्रॉस ओवर लगाने से उतना अच्छा खासा रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। तो इसलिए क्या है मेरे तरफ से आप इस एम्पली को लेता है तो टॉप की तरफ नहीं ध्यान देना चाहिए, ओनली फॉर आपको जाना चाहिए ओनली फॉर bass speaker के ऊपर। तो दोस्तों bass speaker कौन सा रेंज भी इसके लिए सही रहेगा, तो अभी आ जाए तो इसका फोर ऑन्स में देखा है तो दोस्तों इसका तैंतीस सौ पचास वाट है। तो bass speaker के लिए थोड़ा बहुत हेडरूम होना चाहिए, तो हेडरूम आपने कुछ छोड़ दिया, साढ़े तीन सौ वाट हमने हेडरूम छोड़ दिए हैं तो बच गया है तीन हज़ार वाट। दोस्तों तीन हज़ार वाट को आप दो पार्ट में करेंगे तो पड़ जाता है पंद्रह सौ पंद्रह सौ वाट। तो दोस्तों मेरे हिसाब से पंद्रह सौ पंद्रह सौ वाट यूज़ करने से ये amplfier जो है अच्छा खासा रिस्पॉन्स दे देगा, मुझे ऐसा लगता है। तो दोस्तों मेरा वीडियो को ज़्यादा लंबा ना खींचते हुए यहीं पे हम समाप्त करने की कोशिश करते हैं। और आप लोगों को दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, और इस तरह का वीडियो आप लोगों को देखते रहना है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और मेरा बकवास यहाँ से ज़्यादा दूर ना लेते हुए हम आप लोगों से विदा लेते हैं। यहाँ तक आप लोग वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।